पढ़े उसके अंदर उनर हो ताकि समाज की आशक्ता को वो पूरा कर सके और उसके साथ साथ जो हमारी जो सांस्कृतिक परंपरा है जो हमारी सांस्कृतिक मुल्य हैं उन मुल्यों को वो छात्र अपने आप में आत्पसाथ कर सके और इस प्रकार जो छात्र बनेगा विद्या अभी होगा और निश्यत रूप से जो हमारी एकईसनी सदावती की जो चुनावतियां हैं चाहें भारत हमारे देश के सामने जो चुनावतियां हैं हम देखें विभिन च्छत्रों में जी से चुनावतियां हैं एनर्जी के च्छत्र में चुनावतियां हैं हेल्थ के च्छत् जो ग्लोबल चैलेंजेज हैं एक इसी सताब्दी के उसको भी सामना कर सके इसको देखते हुए यह सिक्षानीती रास्टी सिक्षानीती 2020 का निर्मार किया गया है इसके रूप तयार किया गया है तो बच्चा जो भी द्याले के अंदर में आएगा इस सिक्षानीती के आधार तो इसको तित्रिभासा फार्मूला के आधार पर उसको पढ़ना होगा त्री लंग्वेस फार्मूला और त्री लंग्वेस फार्मूला के अंतरगत दो लंग्वेस तो इसमें जो अपने भारत की भासाएं हैं ओ भासाएं अपनी कंपल्सरी होंगी और उसमें विद्याले में तो लड़ता भासा को पढ़ेगा ही और घ्यान बि blends के बाखी सब विस्यों को भी उसे लिए पढ़ने के लिए वह उस्ता रहेगी कि हूचा है तो अपनी भासा में पढ़ सकता है वह चाहे तो अंगरेजी में पढ़ सकता है मगर त्व तक कंपल शन है कि उसको मात्य भासा में पढ़ना पड़ेगा और पांचवी के बाद विद्याले या हार एजुकेशन की बात वो लड़ता चाहे तो अपनी भासा में कर सकता है या चाहे तो वो अंग्रेजी भासा में दूसरी भासा में भी कर सकता है तो इस प्रकार इस सिक्षानीत के अं दिया जाएगा और उसके साथ साथ उसके skill का development वो किस प्रकार के skill में वो लड़का निपुर्ण होना चाहता है वहीं प्रकार वहीं से उसकी आवसक्ता के अनुरूप और उसकी रूची की अनुरूप ही उसको पढ़ने की वेवस्था होगी और इसके साथ विद्याले अस्तर पर भी जो लड़के का जो इव्यर्यवेशन होगा तो उसकी गहें तो उसको पर इब्येशन की बात की गई है कि अभी हम लोग केवल जो परिक्षा लेकर के और इवेलेशन कर लेते हैं उसके आधार पर नहीं आधार ऑगा बलकी 360 से दूसरे लड़के का क्या इंट्रेक्शन है उसके आधार पर लड़के का समाज के साथ क्या इंट्रेक्शन है उसके आधार पर करिकुलम इस परकार करिकुलम का डवलप्मेंट किया जाए कि यो सिख्षा नीतिके तारूप के अंतरगत जो परिकलपना की गई है कि बच्चा विद्यालई अस्तर पर ही भारतिय सांस्कृतिक मुल्यों और परंपरामों को आत्मसात करता हुआ उसके अंदर एक वोकेशनल हो तो इसलिए इन समस्याओं को देखते हुए हमको उसी परकार के सिख्षकों का भी निर्मान करना होगा और इसलिए इस्पेसल ट्रेनिंग देनी पड़ेगी हमें अपने सिख्षकों को कि जब तक सिख्षक उस परकार के ट्रेनिंग नहीं लेंगे तब तक वो उस परकार के छात्रों का निर्मान नहीं कर पाएंगे इसलिए उस प्रकार के छात्रों के निर्मान के लिए उस प्रकार के हमको सिख्षक चाहिए होंगे और उसी प्रकार के सिख्षकों के हमें सिख्षा भी देनी पड़ेगी सिख्षकों को और हमारे पीचर एजिकेशन को भी उस प्र प्रहाइन है सारी भारतिय भासाओं में दरिया कच्छा 5 तक कि जो प्रहाइन होगी उस प्रहाइन in औरभारतिय विवन massage में त्यार करने की व्योस्ता है और विद्याले इस्टर परनी चाट पढ़ेगा तो क्लियर कट जैसे साइन्स या या दूसरी आपालोजी तो उसमें भासाओं में बहुत अंतर नहीं रहेगा कितने भी हमारे और से होंगे एक दूसरे से मेल खाते हुए होंगे जैसे साइन्स का भी कोई च्छत रहे साइन्स स्ट्रीम उसका मेन है वो म्यूजिक भी पढ़ सकता है म्यूजिक आदमी आर्थ भी पढ़ सकता है तो इस प्रकार जैसे हम कंपार्टमेंटल ये संस है डिसिप्रिंस का वो न होकर के एक दूसरे के साथ ओभर लैपिंग डिसिप्रिंस होगी ताकि लड़के को भी पढ़ने में अनन्दाएगा और जो टीचिंग होगी विद् इस प्रकार की पढ़ाई बिद्यालई अस्तर पर होगी अब बिद्यालई अस्तर के बाद लड़का जब इनवस्टी लेवल पर जाएगा विश्मिद्यालई अस्तर पर जाएगा तो विश्मिद्यालई अस्तर पर उसको अपनी डिसिप्लिन्स को चुनने का अधिकार रहे अभी जैसे भीर लग जाती है जैसे कोई चाहता है कि हमारे बिस्विध डाले में बच्चा जाए तो बच्चा जी डॉक्टर बने बच्चा इंगिनियर बने खास मेनेजमेंट की डिग्री ले इस परकार के जिसे होड लगी रहती है इस परकार के होड को समाप्त करके एक जैसे विज्ञान का छातर है, chemistry का छातर है तो अभी आसानी से चाहेगा है तो हम music पढ़ सकते हैं, आसानी से performing arts पढ़ सकते हैं, liberal arts पढ़ सकते हैं, कला पढ़ सकते हैं, तो एक दूसरे विसाय में लेने के लिए विसाय में flexibility रहेगी और जो choice best credit system होगा, major elective और minor electives का, उसम इतनी सारी disciplines of float की जाएंगी, कि चाहा जाए कि कोई भी discipline का लड़का जिसमें बहुत उसका च्वाय से उसमें तो ले सकता है, और उसके साथ साथ किसी दूसरी discipline में विरूची हो, तो उसके अलहार पर भी ले सकता है, तो इनवस्टी लेबल पे multiple discipline वाले इनवस्टी खोलने का प्रावधान है, जो भी अब इस पी दाले होंगे, अब आगे इस पी दाले खोले भी जाएंगे, तो single faculty इस पी दाले नहीं, जिसे हम देखते हैं, ला इनवस्टी, अग्रिकल्चर इनवस्टी, टेक्निकल इनवस्टी, मेडिकल इनवस्टी, ये concept अग्रिकल्चर भी हो, साइंस भी हो, इस प्रकार के विश्विद्याले की परिकल्पना की गई है, ये national education policy की अंतरगत, और इस में बताया गया है, इस में मिशन नालंदा और मिशन तक्सिला है, मिशन नालंदा की अंतरगत, भारत में 100 ऐसे विश्विद्याले, या तो जो existing विश्विद्याले हैं, उनको convert किया जाएगा, या नहीं तो दूसरे ऐसे विश्विद्याले खुले जाएंगे, जो कि multi-disciplinary institutions हो, multi-disciplinary विश्विद्याले हो, multi-disciplinary universities हो, जिसमें की लड़का पढ़ रहा है, तो उसको enough flexibility है, एक कोर्स से, दूसरे कोर्स को चुनने के लिए, और कोर्सेट के साथ साथ में, वो इस परकार रखा गया है कि credit लड़का एक कोर्स पर करके कितना credit वो unfirm करता है, उसके लिए credit bank की अस्थापना का भी प्राउधान है, और credit bank किस परकार से बनाए जाएं, किस परकार उसके अस्थापना होगी, इसके लिए कुछ IIT को already task दिया ग में चाहरेखा कि चैनल इसल ही किया तोट एक साल भी करके और वहां से व इंशिट ले क्र सकता है। जदि वो दो साल वहां पर रहे, तो उसको डिप्लोमा मिल सकता है. जदि तीन साल पर हाई करे, तो उसको डिगरी मिल जाएगी. उसको B.A. B.S.C की डिगरी मिलेगी. और जदि चार साल पर हाई करेगा, तब उसको full degree with research मिलेगी. तो चार बर्स का जो graduation की degree है वो graduation की degree को चार बर्स के रूप में रखा गया है और चारो बर्स में multiple entry और multiple exit का प्राउधान है कि चारो बर्स में किसी भी बर्स में जदी छात्र चाहे तो उसमें entry पा सकता है और किसी भी बर्स में चाहे तो उसमें exit पा सकता है निकल सकता है और जब वो निकलेगा किसी एक बरस में, उदाहन के तोर पे एक बरस ही पढ़कर के लड़का यदे निकल रहा है, तो उसको सर्टिफिकेट मिलेगा और उसका क्रेडिट लिखा हुआ हुआ कि इतना क्रेडिट उसने अर्म किया, वो लड़का दो साल, चार साल, पांच साल बाद भी यदी आता है सेकेंड यर में भी परहाई कर सकता है, और अपना क्रेडिट उसका क्रेडिट यो पहले बैंक में जमा है, तो तीन बर्स जदी लड़का पढ़ता है बैशलर लेवल पे तो उसको गी बेरी मिलेगी और चौतह बर्स रहेगा और एकस्प्लूसिबली फॉर रिसर्च को कि रिसर्च के ऊपर बहुत धान दिया गया है राश्ची सिख्षानी ती 2020 में और इसलिए धान दिया गया है कि आज हम सिख्षा के बदलते हुए परिवेस में जदी हम बैस्विक लेबल पर दिश्ट डालें तो किसी भी देश की प्रगति की हम बात करते हैं तो सबसे पहले वो सोध उस देश में क्या है साइन्स और टेकनॉलजी का स्टंडर्ड क्या है उस देश में सबसे पहले हमारे दिश्ट याथी है तो सोध रिसर्च एक बहुत important component है हमारे institutions की quality के लिए और रिसर्च एक important component है किसी देश की प्रगति के लिए को कि हम research करेंगे innovation के साथ, नमाचार के साथ, नौनमेस के साथ, तो हमारे जो हमारी समाज की जो आवसकता है, समाज की आवसकता को ध्यान में रखते हुए जिए हम सोध करते हैं, तो सोध हमारे लिए उप्योगी है, और उसी प्रकार के सोध हमें करने भी चाहिए, हम अक्सर रेखते हैं कि बहुत जगे क्या होता है कि इस पी जालों में कि repetitive सोध होते हैं, तो repetitive सोध जिसका कोई उप्योगता न हो, उस सोध को छोड़ करके हमें उस सोध की तरफ बढ़ना होगा, जो कि नौनमेसी सोध हो, नमाचार जो सोध हो, समाज की जो आवसकता हो, उसकी अमिर कर पाएगा, और इसी के लिए, इसी के लिए राष्टी सिक्षानिती 2020 के अंतरगत National Research Foundation की व्योस्था की गई है, कि पूरे देश के अस्तर पर एक ऐसी नियामक संस्था होगी, जिसका नाम होगा National Research Foundation, आज तक अभी हमारे देश में इस प्रकार की कोई संस्था नहीं है, रा जदी हम Research करते हैं, तो उसके लिए Extramural Funding के लिए हम Apply करते हैं, तो बहुत सारी हमारे funding agencies हैं, उदागन के तोर पे जिसे University Grant Commission है, Indian Council of Medical Research है, Indian Council of Agriculture Research है, Department of Science and Technology है, Department of Biotechnology है, Ministry of Energy Resources है, बहुत सारी संस्थाएं हैं, जिसमें कि हम project लिखते हैं, या और जिसके पास project मिलने कि समभावना कम रहती है, वो University Grant Commission के पास minor research projects लिखते हैं, वो भी मिलता है, तो कहने का ताथपल कि बहुत सारी संस्थाएं हैं, आज की तारीख में, जहां से कि हम funding ले सकते हैं research के लिए, मगर उन संस्थाओं के द्वारा एक समयकित रूप से, integrated रूप से monitoring का कोई system देश में आज तक अभी नहीं आ पाया है, को कि देश के सामने इसलिए किस university को, किस area में research करना है, priorities अब तक focus नहीं हो पाई हैं, तो National Research Foundation, जो और आस्ट्रियर research foundation है, और आस्ट्रियर लेबल पर क् हमारे हां research के focused areas होने चाहिए, वो इसकी जिम्मदारी हो identify करेगा, और उसके साथ-साथ research की funding करेगा within universities में, तो जब एक ही foundation होगा research की funding करने के लिए, तो निशी तुलिप से उसके portal पे ये होगा, कि किस university के द्वारा क्या-क्या research हो रहा है, तो उसमें research का duplication नहीं हो पाएग है, आज क्या हो रहा है, अक्सर कि हम जाने में, अन जाने में वह research कर रहा है, थोड़ा बदल के जो दूसरे बिस्पिदाले में दूसरा कोई कर रहा है, तो ये research के duplication से हमारे resources जो है, अनिससरली खर्च होते हैं, और जो हम चाहते हैं कि समाजयोपयोगी हमारा सोध हो, वो स किसी तरीके से नहीं हो पा रहा है, तो आज समाजयोपयोगी सोध को करने के लिए और ऐसे सोध करें, जो कि हमारे समाज के, हमारे देश के, हमारे राष्ट के आवसकताओं के अनुरूप हो, उसके लिए National Research Foundation की विवस्ता इस राष्टे शिक्षानीत के द्वारा की गई है, और यही National Research Foundation ये पैसा तो देंगे, फंडिंग देंगे, फंडिंग के साथ साथ मॉनिटरिंग भी करेंगे कि आपके रिसर्च का प्रोग्रेस क्या है, तो फंडिंग करेंगे, मॉनिटरिंग करेंगे और इसके साथ साथ आपकी मेंटरिंग भी करेंगे, कि आपके रिसर्च का regular presentation करा करके कैसा आपका और feedback होना चाहिए जो experts हैं वो experts इसमें feedback देंगे और experts राश्टी और अंतराश्टी अस्तर के experts रहेंगे तो इससे क्या होगा कि इससे हमको सोध करने में बढ़ावा मिलेगा सोध की गुनावत्ता में ब्रहुत्री होगी और सोध की गुनावत्ता में ब्रहुत्री होगी तो निशित रूप से हमारा सोध का standard बढ़ेगा हमारा quality of publication इंप्रूव होगा आज पूरे बिस्व में हम बात करें तो पूरे बिस्व में भारत science and technology के छत्र में research publication के quantity के छत्र में हमारा तीसरा अस्थान है पूरे बिस्व में मगर quality के छत्र में हम बात करें तो quality के छत्र में हम उस करना है तो निशीत रूप से ज़रूरी है कि हमको सोध की गुणता में सुधार करना होगा और innovative research पर हमको ज्यादा ध्यान देना होगा repetitive research को छोड़ करके और इसी के लिए राश्टी शिक्षानिती 2020 के अंतरगत national research foundation की बात कही गई है कि नेशनल रिसर्च foundation होगा जो कि सही तौर से monitor करेगा कि पूरे देश के अस्तर पर जो विभिन रिसर्च इंस्तूट्स हैं जो विभिन विश्विद्याले हैं उन विश्विद्यालों में किस प्रकार सोध का अस्तर रहे तो हम बात कर रहे थे और भी जिए में admission देने के बाद Chief हम जो एड्मीशन मीशन लेंगे तो हमारा चार बर्स का Dutch रूस होगा और चौता बर्स मुख रूप से अफुकस रहे तेक इस परस का पीस पर ड जो मास्टर लेवल का प्रोग्राम जो है दो बर्स का होगा मास्टर लेवल का प्रोग्राम और दो बर्स के मास्टर लेवल प्रोग्राम में जो पहला वर्स होगा और जो उसमें दूसरा वर्स होगा मास्टर क्लास का दूसरा वर्स वो पुन तहर रिसर्स के ऊपर डिडिकेटेड होगा जिसे डिशर्टेशन होगा डिशर्टेशन या इस्परिमेंटल रिसर्च वो सोध के प्रती समर्पित रहेगा तो सोध की प्रधानता यहां हम देखें तो बैशलर लेवल पर भी सोध की प्रधानता दी जा रही है बैशलर लेवल पर भी चौथा वर्स पुन रूप से सोध को समर्पित है और मास्टर लेवल पर भी दूसरा वर्स पुन रूप से सोध को समर्पित है और इस प्रकार ये तो चार बर्स और दो बर्स का डिगरी प्रोग्राम में इसके अलावा इंटेग्रेटड डिगरी प्रोग्राम की बात की गई है। इसमें की गई है और जो की जो नेशनल रिसर्च फाउंडेशन की जिम्मदारी रहेगे की फेलोशिप्स देना और फेलोशिप्स आइडेंटिफाई किये गए हैं अलग-अलग छेत्रों के लिए और रिसर्च को बहावा देने की बात की गई है कि अभी जितनी फंडिंग हमा इसमें बढ़ाया जाए और उसको बढ़ाने की व्योस्था इराश्ट्री सिक्षानीत में की गई है और हम देखें तो पुर रूप से इराश्ट्री सिक्षानीत में बजट का 6% खर्च की ब्यौस्था है हम 1968 जो पहले की जो हमारी बहुत सारी सिख्षानीती आई हैं जो कोठारी कमिशन का भी रिक्मेंडेशन था तो कोठारी कमिशन ने भी कहा था कि पूरे GDP का कम से कम 6% सिख्षा के उपर खर्च होना चाहिए मगर पूरवर्ती सरकारों ने भी और कहीं भी हम ज्यादा से ज्यादा देखें तो यतना मैक्सिमम खर्च हो पाया है अब तक चार दसमलों उच परिशत GDP का वही सिख्षा के उपर खर्च हो पाया है मगर ये राश्टी सिख्षानीती 2020 कहती है कि हम पॉब्लिक पार्टिसिपेशन से इंडेस्टियल पार्टिसिपेशन से सबके सहयोग से हम ऐसा करेंगे कि इसमें हमारी कुल GDP का लगभग 6% खर्च सिख्षा के उपर हो तो कि जब सिख्षा के उपर खर्च जादा होगा को कि हम इसमें नई निवस्टिज बनाने की बात की गई है नए ढंग से ट्रेनिंग की बात की गई है तो बहुत खर्च आएगा तो उस खर्च को वहन करने की जिम्मदारी किसकी होगी जिम्मदारी हम जानते हैं कि सिख्षा एजुकेशन कंकरेंट लिष्ट में है सिख्षा पे खर्च करने की जिम्यदारी केंदी सरकार की भी है, राज सरकार की भी है और हमारे पुराने जवाने में जब यहां गुर्कुल की परंपरा हुआ करती थी तो उस समय तो समाज के उपर ही पुर्ण रूप से सिख्षा के जिम्यदारी थी जो चात्र हुगा करते थे जाते थे विक्षाटन करके विक्षा मांगे लाते थे समाज से और जो कुछ विक्षा मांग करके वही गुरू को देते थे और उसी से सब का भरन पोसन का काम चलता था मगर अभी बर्तमान परिवेश में जाकि सिक्षा कांगरेंट जिम्मेदारी को समाज के उपर है मगर यंद्र सरकार और राज़सरकार दोनों के जिम्मेदारी बनती है अपने नागरिकों को सिख़ित करने के लिए और इसलिए इस सिख्षानित में ये प्रावधान है कि हुम तरफ ये शिख्षानित ये आगे की तरफ बढ़ेगे तो रिसर्च पर विशेश ध्षान देते हुए च्या हो बेक्सटर डिगरी की बात हो च्या हो मास्टर डिगरी की बात हो बेक्सटर डिगरी में भी एक वर्स पुर्ण रूप से सोच के प्रतिस्र मरकित है और जो दिएसी में जिए चार बर्स पढ़ चुका चौत्य बर्स रिसर्च कर चुका तो उसके लिए एक बर्स और प्लस कुछ एडिशनल रेमेडियल की व्योस्ता है Master degree में तो इस प्रकार ये Master Master degree तक लड़का जाएगा और उसी जब लड़का बैचलर और Master degree में जाएगा उसी समय उसके कौसल के अधार पर उधाना बन जाएगे कि आगे उसके अंदर क्या हुनर है ये किस तिसा में जाना चाहता है तो वहीं से भी अपने परहाई को discontinue कर सकता है को कि किसी भी अस्तर पर यहाँ पर discontinue करने की ब्यौस्ता है जब वो समझ लिया कि हमारे अंदर ये हुनर है हमारे अंदर ये particular skill का development हो गया तो उसके मताविक वो अपने जा सकता है समाज में अपना थार्ज करने के लिए मगर जदी वो आगे की परहाई continue करना चाहता है जदी वो research की तरफ जाना चाहता है तो उसके लिए भी बहुत सारे आगे ब्यौस्थाएं हैं को कि national research foundation के द्वारा उसको fellowship मिलेगी और बहुत तरह की research projects भी जब टीचर्स को मिलेंगे तो इसी के द्वारा मिलें और एक राश centralized agency की व्यवस्था है जो कि test कराएगी और वो national testing agency NTA की व्यवस्था आए कि राश्टी अस्तर पर जितने भी परिशाएं हैं वो कराएगी आ होता है कि विभिन विश्विद्यालों की अपनी अपनी अलग-अलग intense test को परिशाएं होती हैं जिसमें की चात्र को भी परसानी हो इसलिए यह व्यवस्था रखी गई है कि राश्टी अस्तर पर एक national testing agency होगी जिसकी जिम्हदारी होगी कि पूरे देश में एक साथ को testing की व्यवस्था कराएं इंट्रेंस की व्यवस्था कराएं जिससे कि सबेच्छात्रों को सबको सहुरियत होगी और राश्टी सिक्षा उति शिप्षानीती इस प्रकार की नहीं बनी कि इतने ज्यादा से ज्यादा समय तक पॉब्लिक डूमेन में रखा गया था और लगबग धाई लाख पंचायों से कंसर्ट किया गया था लगबग 6,600 प्रखंड से कंसर्ट किया गया था लगबग 6,000 सहरी मीकायों से कंसर्ट किया गया था जिलों से concert किया गया था और इस प्रकार से जो सुझाव आये इस इक्षानित के संदर में लगभग 70,000 प्रिष्टों का सुझाव था जिस सुझाव का आखलन करने उसको समिख्षा करने में सभी इसके जो इक्सपर्स मेंबर थे उनको नजाने कितने दिन लगे बहुत दिन लगे और तब जा करके सिख्षानित के कारूप तयार हुआ तो सिख्षानित ये वाकई ये डेमोकरिक इस प्रकार की डेमोकरिक तरीके से बनाएगे शिक्षानित है कि वो अयतिहासिक शिक्षानित है इस दिश्टी से भी कि भारत के बिभिन समुदाय, बिभिन गाउं, प्रखंडो, सहरी निकायों, हर प्रकार के ब्रक्तिकी भागिदारी इस शिक्षानित के मसौदे को बनाने में ली गई अर्थात एक तरह से क दिखानीट को बनाने में तब जाकर की इसा तियार होई है तो ओस इसानीट ये निशित रूप से भारत की आत्मा को दर साती है heat की सांस्कितिक ब्रयासत को कई से आगे ले जाएं ऐसे जुआओं की तरफ सिखष्ण क рек्जा नीट गयार होंगें जिज्ञान में तरक सिसस्सी स्थादी की चिंवन्वतियों कर ने में सख्शम होंगे मगर किसे साथ साथ畏 पेंधर फाना होगी अपने मात्र भूम की महामना पंडित मदन महन मालवी जी भी जो की महान राश्टववक्त थे, जिनहोंने कासी हिंदू विश्टपित डाले जिसे बिश्टपित डाले की अस्थाप्ना की थी, जिसके एक ही विश्पित डाले के अंतरगत, बहुत सारे मल्टी फिकल्टी हैं बहुत सारे फिकल्टी हैं डिसिप्रिंस हैं आज की तारीख में हम अभी बात करें तो लगवाक एक सो चवुन वहाँ पर डिपार्टमेंट से हैं पुरे विश्विद्याले केंपर्स के अंदर ताकि येरिंग टेकनॉलजी मेडिसिन से सम्मानारह सदा कहते थे महामनाजी अपने चात्रों से कि सत्य का पादन करो ब्रह्मचर्ज का पादन करो सत्य न ब्रह्मचर्जेन ब्यायामे नाय विद्या ब्यायाम करो देश भक्ति आत्मत्यागेनो को कि देश भक्ती ही सबसे बड़ी भक्ती है और आत्मत्यागेनो अपना अर्थात हम समाज में सम्मान पाने के योगे तब होंगे जबकि हमारे अंदर देश्प्रेम की भावना हो और हमारे अंदर देश्प्रेम की भावना अपनी भासा जोड़ सकती है अपनी मत्रिवासा जोड़ सकती है अपने जो हमारी सांस्क्रिप्पिक विरासत के जो मुल्य हैं, उन मुल्यों को आत्मसाद करें तो हम अपनी मात्रि भूमे से जुड़ेंगे तो इस सिख्षा ब्यवस्था में वो इस प्रकार का अप्रावधान है कि बच्चे को अपनी मात्रि भूमे से अपनी माटी में जहां से पैदा हुआ है वहां से अपनी मत्रिभासा के प्रति लगाओ ये सब जुड़ाओ पैदा करने होंगे और इस राश्री सिख्षानीत के द्वारा पैदा होंगे और राश्री सिख्षानीति ये इस पूर्ण रूप से एक भारती सिख्षा प्रक्त ये शिक्षानीत है कि जो दिश्टी सुरू से ही ये देखती है ये सोचती है कि शिक्षा का उदेश केवल बौधिक विकास करना नहीं हुआ बलकि सिक्षा का उदेश सर्वांगीन विकास करना हुआ और सिक्षा का उदेश सर्वांगीन विकास की हम बात करते हैं सां जो हमारे भारतिय संस्कृति के मुल्ड रखे गए हैं जो हमारी संबेदनाएं हैं करुना है प्रेम हैं ये सब परिलक्षित होनी चाहिए हमारी शिक्षा दोस्था में जो सिछित व्यक्ति यो शिक्षा पाकर के जो तयार हो रहा है उसके अंदर ये मानुवशित होने हमें ध्यान रखना होगा कि छात्रों को तभी हम सही तरीके से सिख्षा दे पाएंगे जब कि वो गुन, सिख्षा देने वाले गुन हमारे अंदर में भी बर्तमान हो, हमारे अंदर भी देश्प्रेम की भावना हो, हम भी सत्त के पुजारी हों, हम भी ब्रमचरी हों, तभी ह जिस प्रकार हम बौधिक ज्यान च्छात्रों को देते हैं पहले हमें अपने आपको उस बौधिक ज्यान से अपने आपको आटमसंतुष्ट करना होगा रबिन्ना टेगोर जी कहते थे ए लेम्प कैनोट लाइट अनदर लेम्प अनलेस इप लाइट इसल वो लेम्प हम मुंबत्य की बाद वो चिराग दूसरे चिराग को तब तक नहीं जला सकता जब तक एक खुद में जलता हो इसलिए ये ग्यान का प्रतास दूसरे में फैलाने के पहले जरूरी है कि उस ग्यान से पुरो रूप से हम संतुष्ट हों इतना ग्यान हम अपने अंदर वो प्राप्त कर लें ताकि निशित रूप से हम ग्यान वो दूसरे को दे सकें तो इसलिए यह जरूरी है कि हम अपने अपने सांस्कृतिक ब्रासत से जब हम अपने चात्र को पर्षित करा रहे हैं तो हम उसके अंदर अपने सांस्कृतिक ब्रासति में हम गौरों की अनभूत करें हम आत्म गौरों की अनभूत करें अपने राष्ट की गौरों की अनभू को आत्मसाथ करते हुए हमें यह आगे बढ़ने की प्रणा देती है सिख्षानीती और निशीत रूप से और एक तथ है जो इस शिख्षानीत के अंतरगत और आउश्यक मैं कहना चाहूंगा वह है यह सिख्षानीत के अंतरगत यह संकल्पना की गई है कि 2030 तक 2030 तक विद्याल सई अस्तर पर ग्रॉस इन्रॉल्मेंट रेशियो 100% हम प्राप्त कर लेंगे सौफ परतिसक इसका मतलब यह सिख्षानीत पुन रूप से एक समावे से सिख्षानीती होगी जो कि समाज के हर बर्ग की इक्षाओं का ध्यान में रखते हुए यह सिख्षानीती है और समाज के हर बर्ग के उत्थान के लिए सिख्षानीती है को कि तभी तो इक शिख्षानीत के अंतरगत कहा गया है कि सन 2030 तक 100% ग्रॉस इल्मेंट रेशियो हम एचीव कर पाएंगे 100% हम च्षात्रों को परहा देंगे विद्याले अस्तर पर ही कोई च्षात्र ऐसा नहीं रहा जा समा को यह सिख्षानीती विद्याले में लाने का प्रियास करेगी और 2030 तक 100% ग्रॉस इंडॉल्मेंट रेशियो की विवस्ता है और इसी प्रकार जब हम हार इजुके सन में जाएंगे तो सिख्षानीती के अंतरगत यह कहा गया है कि हार इजुकेशन में भी सन 2035 तक आज से 15, 2012 तक सन 2035 तक 50% हार इजुकेशन में ग्रॉस इंडॉल्मेंट रेशियो की विवस्ता है और थात 50% ग्रॉस इंडॉल्मेंट रेशियो हार इजुकेशन होगा सन 2035 तक आते आते इस प्रकार निशीत रूप से यह ज्यादा से ज्यादा लोग पढ़ने वाले सिख्षा से यहां पर में यहुदा जाता हूं कि हमने कुछ महीनों से हमने देखा है कोरोना का संक्ट जिस प्रकार से हमारे समाज के उपर उसमें हम ओन-लाइन एजुकेशन के तुरब ज़्यादा ही हमारा ध्हार द्धान गया है तो तो आगे आने वाले दिनों में और निशित रूप से जो सुछा तो बदलती हुई प्रक्रिया है समाज के आउसक्ता के अनुरूप बदलती है तो निशित रूप से पेंडेमिक ने हमको उस मुकाम पर लाकर के खड़ा कर दिया कि बहुत लोग हमारे में से नचाते हुए भी कि जितने एलेक्ट्रोनिक मिडिया है यह जितने एलेक्ट्रोनिक प्लेटफर्में हैं सबके बारे में हमें जानकारी हो गई हमें यानकारी हो गईamy अलग-अलग जैसे कि सीक्ट के मैगे गूगल है माइक्रोसाफ टीम है बहुत सारे हम प्लेटफॉंस आज अवेलेबुल हैं जिसके चलते कि हम ओनलाइन एडुकेशन दे रहे हैं हम ओनलाइन इवेलुएशन कर रहे हैं चात्र का और पहले थोड़ी जिजक होती थी अब तो सभी जगह हर अस्तर पर अब इसका कंप्रूटर का इस्तिमाल हो रहा है ICT टूल्स का इस्तिमाल हो रहा है जिसे अधिक से अधिक प्रहाय लिखाई की बवस्ता हम की जा सके और कहीं कहीं पर अपने देश में जैसे की आईसा भी दिखा गया है कि internet की कहिंगे पर असुविदा है तो उन खेत्रों में जहां internet की असुविदा है वहाँ पर भी WhatsApp बना करके किसी परपरतार से वो करकर करके यह इस तरह से प्रयास किया जा रहा है कि online teaching हमारी जारी रहे तो आगे आने वाले दिनों में निशित रूप से जो conventional teaching है class to class teaching उससे थो है कि धीरे धीरे आपके पाठ्ठक्रम में से काफी courses होंगे वो इस रिसोर्चे के रूप में आपको पढ़ने को मिलेंगे इस रिसोर्चे की तरफ हमारा ध्यान जाला जाएगा को कि already pandemic के दोरान बहुत सारे जोजिकस्तन इंस्विशंस हैं अपने को बहुत strengthen कर लिए हैं अ अभी से online teaching की तरफ आगे की तरफ हम बढ़ रहे हैं और आगे आने वाले दिनों में हमको अपने ICT tools को मजबूत करना होगा और आश्ची शुक्षानीत में जिसा की कहा गया है कि technological intervention के दौरा तकनिकी के दौरा हम कोशिश करेंगे digital technology के दौरा कि गाउं में अधिक से अधिक गाउं में अधिक से अधिक ब्योस्ता हो कि internet connectivity बने वहाँ पर ताकि लड़के online education ज्यादा से ज्यादा वहाँ पर क्रशकें तो उस दिसा में technological intervention के द्वारा digital India mission के द्वारा इस प्रकार का प्रविजन रखा जाएगा कि हमारा gross enrollment ratio बढ़े gross enrollment ratio विद्याले के अस्तर पर भी ब इस प्रकार जबी हम देखें तो आगे आने वाले दिनों में हमारे जो नेशनल जो राश्री सिक्षा नीत है उसके हम एक regulatory body की भी बात करें तो जैसे अभी इन्वर्स्टी ग्रांड कमिशन जो की हमारे बीश्विद्यालियों की funding जहां से आती है मगर इसमें कहा गया है पॉलिसी में कहा गया है कि जिसे technical education की अलग गवर्णिंग बाड़ी है है जेर्नल गेशन के लिए यूजी सी है तो कई नियामक संस्थाओं को एक करके एक होगा हार हर एक स्थाहँ हम इंडिया और हार हरुदके स्था सब्सक्राइफ और इंडिया यह वह बॉडी होगी जो की रेगवलिटरी बॉडी तो होगी ही रेगुलेटरी होगी एक्रेटेशन बॉडी होगी उसके उसके साथ साथ बहुत सारे उसके फंक्संस होंगे तो इसमें धान देने की जरूवत है कि नियामक और पूरे एक बॉडी होगी अफ्कोर्स लॉड और मेडिकल को छोड़ करके बाकी जितने भी तरह देनी हैं है उसके लिए एक ही होगा हार इधकेशन कमिशन अफ इंडिया और उसके अन्तरगत हार इधक लाफIsनल के लुग होगा अपन्साथ होगा इस जिसको हार के दिया हिंदिया कенд onde और हिए सोट इन नामी की बना जाएगा धिए दिरे उनको autonomy परदान की जाएगी, autonomy परदान करने से क्या होगा कि अपना नेरे, बहुत सारे नेरे, curriculum development का नेरे, बहुत सारे नेरे, वो अपने हाथ से वो ले सकते हैं, तो हार education commission of India के द्वारा, बहुत सारी जो bottle necks थी, जो बहुत सारी जो असुविधाएं हुआ करती थी, ध जैसा कि इसमें प्रावधान किया गया है, और और इसके अलावें, जैसा कि मैंने कहा, कि 6% of the GDP के खर्च करने की इसके अंदर व्योस्था है, कि हम कहीं से धन जुटाएंगे, प्राइबेट संस्थाओं के द्वारा जुटाएंगे, और जहां से भी हो पैसा जुटाते हु और जो एजुकेशन इस्टूशन हैं, वो मर्टी डिस्टिप्नरी इस्टूशन होंगे, तो इस परकार हम देखते हैं कि हम विद्याली अस्तर से लेकर के उच सिछा के अस्तर तक वो इन्वस्टी अस्तर तक भी हम जाएं, तो पाते हैं कि लड़के का डवलप्मेंट, उस समाज के लिए सीधे उपयोगी हो पाएगा. आज हमें उस प्रकार के के रिसर्च के उस प्रकार की entire thing कि अुध्या सकता है. ताकि हम समाज किया उसक्षा के सिजन के केंदर हैं तो निशित रूप से जो सिख्षा के सिजन के केंदर हैं तो जिब सोध होगा तो सोध को यूटलाइस करने वाला उसको यूजर इन पर ले जाने वाला इंडेस्ट्री के लोग होंगे कंपनी के लोग होंगे हमारा समाज होगा सोसाइटी के हमरे प्लानर्स होंगे जो जुझ जो हमारे सोध के द्वारा जो निकलेगा रिसर्च जो जग्यान निकलेगा उसको ले जायेंगे तो इस प्रकार इंडेस्ट्री एकडेमिया इंटरेक्शन रखने की वह उस्ता है ताकि इंडेस्ट्री पुपल के द्वारा जो क्या रिक्वारिमेंट है उनका वो हमारी को इसे भी ओपडेट करें तो इस प्रकार हमको कुलाबरेशन करते रहने किया वसकता है और धीरे धीरे यह सिख्छा तो अपनी जो हमारी ग्यान परंपरा है वो ग्यान परंपरा के अधार पर भी हमारे उसकों का निर्मार होगा अब यह हमने रास्ट्री श्ठानीद की विसेस्टाओं के उपर चर्चा की और कुछ समय में मुखरूप से जो इसकी इंक्लिमेंटेशन पउसी है उसके बारे में चर्चा कर लेते हैं वह सरकार के दवरा मिन्श्री आफ पेडिरौकीमें के दवरा ओऱ डेड़्य जो टास्क फोर्स का गठन किया है जो कि प्राइमरी अस्तर से लेकर के बच्चे के अस्तर से लेकर के हारिष्टेशन तक इस शिक्षा ब्यवस्था को इंप्लिमेंट करने में जो समस्याएं आएंगी उन समस्याओं को ध्यान में रखते हुए टास्क फोर्स की ब्यवस्था की गई है और पहली बात जो सबसे जो महतोपूर्ण है जो फाउंडेशन एजुकेशन में हम लड़के को सिख्षा दे रह रखते हुए हम किस प्रकार के सिलेवस का निर्मान करें किस प्रकार के महापुर्शों को उसमें लाएं किस प्रकार के जो भारती सांस्क्रिटिक मुल्य की मुल्य है परंपराय है उनको मुल्यों को किस प्रकार उसमें लाए जाए तो इसके लिए NCRT के ये मदारी दी गई किया गया है NCRT के द्वारा उसके उपर काम किया जा रहा है इसके साथ विद्यालय अस्तर पर जब हमें Skill training देनी होगी जब हमें vocational training देनी होगी तो वो training संभव है कि क्यों सिक्ष्कों के द्वारा संभव नहीं होगी वो ट्रेनिंग में हमको industrial people, समाज में काम करने वाले लोग, इन लोगों के भी भागेदारी time to time के लिए उसमें रखना पड़ेगा, कोकि विद्दाले ये स्तर से ही बच्चों को भी अपने समाज के परती उतरदाई बनाने के लिए समाज से भी इनका interaction होगा, समाज से भी वो फिल्ड टाइब के वर्क करेंगे समाज में जाकर के, तभी वो समाज की सम्मेदिनाओं को समझ सकते हैं, समाज की कछनाईयों को समझ सकते हैं, समाज से रूबरू हो सकते हैं, और तभी वो आगे जाकर के अपने पैर पर खड़े हो सकते हैं, चाहें समाज के किसी भी वर्ग से आया हुए बच्चा हो उसको उस प्रकार की पढ़ाई करनी पड़ेगी तभी वो आगे बढ़ सकता है और उसके आगे जाएं तो हम बिश्बिद्याले अस्तर पर जाएं कॉलेज अस्तर पर जाएं तो सबसे बड़ी समस्या हमारे पास आने वाली है अभी है वो दिखाई दे रही है कि पठ पुष्टों का निर्मान हमारी मात्री भासा में अपनी भासा में यह कार्य असंभव नहीं है लेकिन थोड़ा कठिन जरूर है और कठिन को हलका किया जा सकता है नेशनल लेवल पर टास्क फोर्स बनाके और इसको किया भी जा रहा है कि हमारे हाँ जो ग्यान भी ग्यान की जो सामगरी रही है वो संस्कृत और भारती भासाओं में रही है जो परमपराकत ग्यान भी ग्यान की सामगरी है और हमारे हाँ हमारे बेस में भी एक से एक बिद प्रणावती है आप शक्ता आएगी कि नेशनल लेवेल पर हम डाक्स पोर्स बना करके हम साइंस टेक्टनॉलजी इंगिनियरिंग सारी बुक्स की रचना हम अपने मौलिक रचना अपनी भासा में करें और उसके साथ-साथ जो उनका भी उनकी भी जो पुष्टकें हैं जो अ प्रवकार से वो सब्सिडाइज किया जाएगा इस तरीके से कि मौलिक पुष्ट को लिखने का प्रोसाहन मिले ताकि सिख्षक मौलिक पुष्ट को लिख सके और पुष्ट के अनुदित भी हो सके उसके टांसलेट भी किया सके दूसरी भासा में हम बहुत सारे विद्यसों मे हम लोग जाते हैं तो विद्यसों में देखते हैं कि इंडियन टेक्स्ट भी जो हमारे ज्ञान विज्ञान के ग्रंद ठें जो हमारे यहां वेद थे और बहुत अलग-अलग जो रिश्री महारशी थी उन्होंने भी बहुत पुष्ट के लिखी तो वो पुष्ट के हमारे ह जिएहां संस्कृत भासा में या दूसरी भारती भासाओं में रह गई ऑर हम को जो ग्यान विज्ञान जो पढ़ना पड़ाdt वो हमें पातश्यात्य भासा के चस्में में आकर कि हमको पढ़ना पड़ा इस पात्य संस्कीर्थी के पर आपके अपने जनग अधिविज्ञान को कि हमारे पुर्णे जो धर्म ग्रंद थे हमारे संस्कृत भासा में थे उनको पुरह लाने की आवशक्ता है तो कि हमको values मिलेंगे वही से मानममुल्य हमको मिलेंगे वही से आत्मगौरों का अनभव होगा वही से हम जब जानेगे कि हमारी ब्यासत कितनी मजबूत है तो निशीत रूप से हम अपनी ब्यासत को ले करके आगे बढ़ने के दिशा में हम बढ़ेंगे तो आज आवशक्ता है कि हमें किताबों की उच्छा में मौलिक उसकों के रचना करने की और अनुदित उसकों के रचना करन करना है गुनात्मक्त परिवर्तन करना है हम सोद संख्या के अधार पर तो कर रहे हैं जाकि मैंने कहा कि हम भी समय तीसरे अस्थान पर हैं मगर क्वालिटी और येंटेड रिसर्च की बात करें तो हम थोड़ा पीछे हैं तो हमको वह क्वालिटी को बढ़ाना पड़ेगा और तो मिल बैट करके सवी स्टेक होल्डर को चर्चा करनी पड़ेगी विस्पधाल अस्तर पर चर्चा करने पड़ेगी नेस्टनल लेवल पर तो कोपरेशन होगा ही जो हम चाहेंगे उसके मताबिक मगर अपने लेवल पर नई सिख्षानीत की विस्वस्टाओं को जंजन में ले जाना यह हमारे हाँ यह आज आज के सबसे बड़ी आवसकता है और इसको सम्झाने की आवसकता है कि इस प्रकार के लिवाओं का निर्मार होगा कि बैस्ति चुनोतियों का तो सामना करेंगे उसके साथ साथ अपनी जो भारती संस्कृती है उसको भी आत्मसाथ करते हुए लेकर कि हमें आगे आगे बढ़ना है तो हम देखें कि राश्टी सिक्षानिती वास्तवी के रूप से यह 34 मर्स बाद जो 1986 के बाद वो सिक्षानित आई है भारत के दिश्ट्र को रखते हुए यह सिक्षानिती है कि ऐसे जुआओं का सिर्जन होगा कि वह वास्तों में जो हम परिकल्पना करते थे कि हम आज पढ़नी करके सही मनुष्य नहीं मन पा रहे हैं तो यह राश्ट्री सिक्षानिती सही दिश्ट्री से देखा जा इस प्रकार के सिक्षानिती है कि ऐसे जुआओं का निर्मान करेगी वैसरी चुनातियों का सामना करेंगे तो कि हमको समझना होगा कि यह करिश्ट्री सताथ्भी है ज्यान की सताथ्भी है और पूरा विसुजी स्तेजी की तरफ से आगे बढ़ रहा है चाहे वो जो भी छे हीच के प्रडुक्ष्ट्शन में भी हमारे हां कमी नहीं है मगर एक वीसी संस्कृति को बना करके हमको ले करके चलना है कि जिस संस्कृति से हमें भारतिता यहल joking के और भारत्तु कि 20 गु 20 अधर दर से लेकर के हमें अपने अंदर चलना है और हम को अपने अंदर के आत्म गौरों को जगाना होगा हमें अपने अंदर के आत्म सम्मान को जगाना होगा हमें देश प्रेम की भावना से हमें जुड़ना होगा ताकि हम आगे चलकर के हम कहीं भी रहें समाज में तो हम भारत का परति परकार के युवाओं का निर्मार हमारे हासिक शासन स्थानों में पुना जरूरी है महामनापंडित मदर महर मालवी जी जो अपने बच्छों से कहते थे तो कहते थे पिश्पिर डालयका उदेश से केवल उच्छी गुवात्मत्ता वाले वैज्ञानिक समाज सेवी और अभियंता बनाना ही नहीं है बलकि उससे ज्यादा जरूरी है कि उच्छी चरित्र वाले जिवाओं का निर्मार करना तो कि करेक्टर बिल्डिंग करें और भारतिय मुल्यों को अपने अंदात्म साथ करते हैं ताकि हम सही रूप से भारत का पर्जिवाओं कर सकें और याष्टि सिख्छानेति 2020 में वह सब कुछ है जिसकी चर्चा हम अभी हम लोगों ने किया और नीशीत रूप से इस सिख्छानेति जब लागू होती है तो यह सबकी जिम्मदारी बनती है सरकार की तो जिमंदारी है, सरकार ने तो कह दिया अस पस्लूप से कि यह सिख्षानीती हम सबकी सिख्षानीती है, यह समाज की सिख्षानीती है हर ब्यक्ति महसूस करेगा कि यह हमारे लिए सिख्षानीती है तो यह हम सबकी भाविदारी बनती है कि सिख्षानीती को भारत जो पहले विस्वुरू था, आगे आने वाले दिनों में फिर से भारत विस्वुरू बने, हम उस तरफ हमको चलना है, उस दिशा में हमको चलना है. इसी के साथ मैं अपनी बाणी को बिराम देता हूं और पुनह मैं एक बार अभार ब्रेक्ट करना चाहता हूं. आप सबका, आप आउयक मंडल के सबी सदस्यों का, कि आप सबने यह मौका दिया है, कि मैं अपने बीचारों को आपके समझ कर सकूं, बहुत-बहुत-बहुत धन्यवादू आपका जो यह लेक्श्चर था, यह गागर में सागर भरने के समान था हूं. आपने बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहुत-बहु आपने कहा कि कैसे यह शिच्छानिती अंसंधान पे बल देती है वो तो आपका मार्ग दर्शक आपका जो विचार है हम विद्यार्थियों के लिए हम शिख्षकों के लिए बहुत अलाभावेंट हैं आपको बहुत आभार हैं कि आपने अपना एक बहुत महतपूर समय दिया अपनी दस्ता से समय दिया आपको बहुत-बहुत साधर पड़ाम साधर नमस्टाशार इसी क्रम में मैं डक्टर शकुंत्रा मिश्रा नेशनल रिहाबिरिटेशन उनिवर्सिटी के माननी एकुलपती प्रोफेश्रा राना किश्पाल सर से अंगोद करता हूं कि सर आएं और अपने प्रिस्टेंसियल एड्रेस से हमारे आज के कारिकरम को लाभामेंद करें डक्टर शकुंत्रा मिश्रा राश्टी परनौश विश्विध्याले जैसा कि आप जानते हैं कि एक यूनिक प्रोफेश्रा राना किश्पाल सर समावेश्रीक शिक्षा के छेत्र में दिव्यांग विद्यार्थियों को आगे पढ़ाने में एक बहुत ही महत्पूर योगदान देना चाह रहे हैं मैं सर से अन्रोध करता हूं कि सर आएं और हमें अपने विचारों से लाभावामिंद करें आवाज आ रही है हां सर आ रहे हैं सर आ रहे हैं इस रेफलेक्टिव डिस्कोर्सेस आन ट्रांस्पार्मिंग देजुकेशन सिस्टम और रिशेपिंग दी ट्वेंटीफ सेंचुरी भारत इस बिसेपर पिछले तीन दिनों से हम लोग विसेस हम अंतरित सर्जनों से आपके इस विसेश वेबिनार में राश्क्री सिक्षानी 2020 सिक्षा में ब्यापक परवर्तन कियो इस विसेपर बहुत ही महत्वपूर्ण व्याख्यान हमारे सेंटर लिनोस्ति गुजरात के मानिय कुलपत प्रफसर आरेस दुबे साहब ने दिया मैं आपको प्रणाम करता ह हूं और विशेश रूप से आपके इस बहुत ही अच्छे ब्याख्यान के लिए आपके प्रति आभारी भी हूं साथ ही ये नेशनल इस्टूट फ़ार की इन पावर्मेंट आप परसंस विज्वाल डिसेबिल्टीज देरदून के निदेशक महदे को भी मैं धन्यवाद कर कराता हूं क्योंकि हमारे इस विशुविद्याले के साथ उन्होंने उड़िनेट करके इस वेबिनार के आयुजन में काफी मद्ध किया है इस में लगे हुए सभी बिद्धवल्जन इसे दॉप से डाक्ट रजिनीज, रगनियर सिंग, डाक्टर पंकज कुमार, डाक्टर तो था अन्य जो भी इसमें साहे के रूप में जुड़े हुए हैं, सभी को मैं धन्यवाद देता हूं, और इस वेबिनार यानि इस कारिक्रम में जुड़े हुए, सभी प्रतिभावी उगड़े हुए, अब मानि दोवेजी से इतना कुछ सुनने के बाद, मुझे ऐसा नहीं लगता है कि मैं इसमें और कुछ जोड़ सकू, लेकिन मैं एक दो चीजे, क्योंकि लगबग जितने भी महत्वपूर्ण अवयो थे इस राष्टे सिक्षानी 2020 में, आपने बिलकुल ठीक प्रकार से उन सारी चीजों को के द्वारा, यानि अपने भासा में आपने साहनों का आपने विशेश रूप से जो एक चीज की है, मैं उसी आस्पेक्ट को, यानि एक तो GDP की बात जो आपकी रहने की है, विलकुल बहुत ठीक कहा आपने, क्योंकि किसी भी देश में जो सिक्षा होती है, उस देश की एक तरह से वो नीत, निर्धारन में सहायक होती है, और वह कि उस देश को आगे किस देशा में ले जाना है, ये वार्ग दर्सम उसके सिक्षा की द्वारा ही हमको मिलता है, तो जो एक GDP का जो पहले 4.25 या 4.5 आप कह सकते हैं, लगबग जो GDP था, उसको बढ़ा करके जो छे प्रिशत किया गया है, वो एक बिस्यो के अनुप मुझे कि वो लाने की एक प्रक्रिया है, और मुझे लगता है कि आगे इसमें और भी बढ़ुत्री होगी, तो जो भी वे आना चाहिए, तो उसकी तर्देशा में आप कह सकते हैं कि सार्थक और महत्यपुन परवरतन है, दूसरा, प्रफश्ण दूवे सामने जो है, वो हमारे ने लगभग 1.69% GDP का ही सोध या प्रिशर्च के लिए अबंटित हुआ करता था, जबकि दूसरे अच्छे जो बड़े डिबलब कंट्रीज हैं, जहां पर कि हम देख रहे हैं, वहां दो से लेकर कि और अधाई प्रच्छे, 2.5% तक जो है GDP का सोध की प्रती जो है, वो सब्सक्राइब के साथ ही इसमें मुझे जो जानकारी है, वो या गया है और यह बहुत ही अच्छा है और इस फंड के द्वारा विसे सुरूप से जो जैसा प्रफिर दुमेश साब ने भी बताया, कि हम क्वांटिटी में तो तिसरे नंबर पर हैं, आप कह सकता है कि तिसरे प्रोड़क्टिव है, क्वांटिटी में जो रिसर्च यानि सुर्द पत्र है, परत्तु क्वालिटी के हिसाब से हमारी स्थिती जो है वो बहुत प्रफिक नहीं है, जो इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है, वो यही है कि हमको क्वालिटी को ही बढ़ाना होगा, तो कि बिला क्वालिटी बढ़ा है, फिर हमका राजो अंतर राज्टी अस्तर पर हमारा जो आना चाहिए, तो वो प्रतिभाग हो नहीं पाता है, तो इस इस रूप से अगर फंड बढ़ेगा, और दूसरा, जो मुझे लगता है कि प्रदानमंत्री जी ने भी और हमारे कस्तूरी नंग साम ने भी और UGC के चेर्मन साम ने भी एक इछले किसी दिन जो वेमिनार हुआ थे, मैं भी प्रत्मा कर रहा हो, प्रफ्टर दूबे साथ भी कर रहे होंगे, तो अस पर यह था कि एक तरह से जो हमारे अच्छे इंस्टूशन से जो सोध की छेतर पे काफी डेबलब्ड है आप यू कह सकते हैं जैसे डिबलब्ड पी नेसन में है उसी तरह से जो डिबलब्ड हमारे रिचर्च इंस्टूशन से और जो अंडिबलब्ड हैं उनको अपनी छटर चाया में लेते हुए उसको मार्ग दर्शन देते हुए आगे बढ़ाएंगे, मुझे लगता है इस च प्रदान मंत्री जी मैसूर मिस्व विद्याले के जो है वो समय लिक्षांत समारों में बात्चीत कर रहे थे तो वो आवाहन कर रहे थे जो है वो कि नवाचार के बारे में यानि एक तरह से जो है वो विद्वानों को विशेशुरु से विज्ञान और तक्निकी के दो चेत्र तो से संबंदित हमारे विद्वान है उनका उन्हों ना आवाहन किया कि नवाचार जो है वह जनी नए अनुवेशन जो है क्योंकि मुझे लगता है कि प्रदान मंत्री जी इस दिसा में काफी गहराई से विचार करते हुए अनुसंधान के प्रति लोगों का आवाहन और उस इस टेकोल्डर से इस दिसा में प्रदिभाग करते हुए सोध को आगे बढ़ाएं ऐसा जो है वो उन्होंने आवाहन कल किया था और साथ ही उन्होंने कोड़नेशन की बात की थी कोड़नेशन यानि विज्ञान और तक्नीकी को एक छेतर में आप डबलूप करके आगे जो ह है उनसे इंट्रेक्ट करके हमने क्या डिबलप किया है और क्या चीजे आगे सोध में हो रही है तो एक दूसरे के जानकारी लेना और फिर अपने आपको भी उस दिसा में आगे बढ़ाना ऐसा प्रिशार जो है उन्होंने कल अपने संबोधन में रखा था तो एक तरह से ज जुड़े हुए लूग चात्र उनको एक सरवांगीड विकास निए देश में किस तरह का परिवर्तम होना चाहिए हमको देश को किस तरह ले जाना है उसमें कितना सहायक हो सकते हैं ऐसे विकस्तित मानो जो आगे इस देश को ले जा सके उसका जो है वो कैसे आगे है कि इसमें कई स्टेक होल्डर हो सकते हैं लिखिन मेरे विचार से तो जो अध्यापक है जो गुरू है जिनको इसको आगे बढ़ा करके ले जाना है चात्रों को शिचित करना है उनका सबसे अधिक जो है वो ताइत बनता है तो अध्यापकों से बिसेश रूप से इस पर जो है वो बिचार करना होगा और सही कहा है जो हमारे दुबे सामने की विस्चु गुरू अपना देश जो है विस्चु गुरू की परिकल्पना जो थी जो पहले था भी उसको कैसे हम पुनर अस्थापित करेंगे उसके लिए इस जिच्छा नीत के द्वारा एक वैसिक मान आपका सकते हैं जो बिस्चु कल्याण के दिसा में सोच करके आगे चले ऐसे मानों का निर्माल करना और पुनर एक ससक्त समर्थ और आत्म निर्बार्भारत का निर्माल करने में हम लोग साहय को ऐसी सिच्छा नीत जो है कि द्वारा हम कैसे आगे बढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि जो टापिक है सिच्छा में एक बैक्ट परवर्तन की और यह बहुत ही ठीक है और सोच समझ करके रखा हुआ है यह जो 2020 सिच्छा नीति है जो 34 वर्सों के बाद जो है वो 68 के बाद एक आई है इसमें कई कि पॉइंट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट है उसके द्वारा हम निश्चित रूप से एक आत्म नरभर और बहुत ही उज्वल भविस्य के साथ आगे बढ़ेंगे इस अपने देश को आगे ले जाएंगे मुझे लगता है कि इतनी ही बात कहते हुए मैं पुनह आयोजय सम करता हूं कि मुझे भी इससे जोड़ने का अपने एक आउसर दिया और पुनह मैं प्रफशा आरेस दुवे साब को और इमान सुदाश जी को धन्यवाद गयापित करते हुए अपनी बास समाट करता हूं धन्यवाद धन्यवाद सर बहुत बहुत धन्यवाद सर आपने गुडवत्ता प्रवक्षोत पत्र की बात की हम शोताओं को जितने भी शोता हैं मैं उम्मीद करता हूं कि जो भी हम रिसर्च पेपर लिखेंगे इसको ध्यान रखेंगे वह क्वांटिटी की ही बात ना करे हम मैं सरका भी बहुत अभार करता हूं कि सर आप आये थे जो समिनार आये जितकी हमारे विश्मीद धियारे से हो इसके लिए बहुत बहुत अभार मैं करता हूं सादर पढम करता हूं डक्टर हिमान सुधास डिरेक्टर न.I.V.P.D. का इसी करम में मैं गुत आफ थैंक्स के लिए डाक्टर पंकज कुमार असिटेंट प्रफेसर नियूपीडी को आमन्तित करता हूं कि वो आएं और आज कोई फूट आफ थैंस गयापित करें डाक्टर पंकज कुमार बहुत बहुत धन्यवाद बजे सर आज के इस अंतिम पड़ाओ में मैं सबको धन्यवाद ग्यापन करने के लिए आपने आफसर दिया है तो सबसे महत्वपूर्ण जो आज हमारे और जस्वी वक्ता आज हमारे बीच मौजूद थे मानिये कुलपती गुजरात केंद्री विश्व विद्याले के कुलपती प्रोफेसर आरेस दुबेसर उनका आज हम लोगों ने जो व्याख्यान सुना वो काफी बड़ा ही प्रभावी का जहां पर उन्होंने बताया कि किस परकार से भारत की जिम्मेदारी सिर्फ के रूब में बनाने की दिशा में हमारे सिक्षानीती काम करें इसके लिए उन्होंने अपना ऐख उब राश्ट्रे सिक्ष्षानीती और वकैसे इसको support करेगी इस पर उन्होंने बहुत अपना पच्छ रखा उनका बहुत भुत धनेवाश आपका कि आप हमसे जुड़े आ प्रूताओं को आपने लभानवीत किया और इतने लोग भी बहुत सारे लाइब इस कारिक्रम को डेख रहे थे सर्कार इस अगली करी में मैं धनेमाद देना चाहूंगा इस कारिक्रम के पैटरन मान्ये कुलपती स्री राना गोपाल कृष्पाल सिंग सरका और डॉक्टर हिमा अजे ख़़रेल कर लोगों है अपना जीरीज में अपने अपनी उपस्तिति दीए और अपना मात दशन दीया अपना समय दिया और बारीखी से इस कारिक्रम के पहलूं को भी सब से चाहित हैं जो कि आपने ऐसे अनोखे कारीक्रमों को संचानल के लिए सभी को प्रेश्ट किया है सर्थ कि इस कारीक्रम के लिए सबसे ज्यादा महत्तकुन होयाता है कि प्रतिभागी जो हाज हम से जुड़े हैं उन सभी प्रतिभागी का बहुत-बहुत दहनेवाद आभार क्योंकि उनके बिना एक कारीक्रम नहीं होता है यह जो ने भारत की बात कोड़ी आँ जब तक इस विचार को अधिक सधिक लोग तक ना जाये तब तक ये विचाही पूर्ण नहीं हो पाएगा, हम उस नए भारत की बात जो करना चाहा रहे हैं, वो पूर्ण नहीं होगा, तो सभी प्रतिभागियों का बहुत-बहुत धन्यवाद, और इस कारिक्रम के आयोजन के जो मुख्य किर्दार या जो मुख्य इस कारिक्रम के ज पूरे जो आयोजक मंडल है, उन सबको जोड कर रखा, सबको समय समय पे अपडेट और सबकुछ एक टक्निकी पक्ष हर कुछ की समझ वो रखते हैं, तो उनका बहुत-बहुत धन्यवाद कि वो हमें हमें साथ मांगदर्शन निर्देशन देते रहे, इस से कारिक्रम सही र कर रहे हैं, मुकुल भावना वेगरा, टेकनिकल सपोर्ट कर रहे हैं, इसे कई लोग जुड़े हुए हैं, प्रत्यक्षा, प्रत्यक्षरूप से सब लोग साथ मिला है, सभी कारिक्रम संचालित हो पा रहा है, सभी का बहुत-बहुत धन्यवाद, हम फिर मिलेंगे अगले कर लिए नोटिफिकेशन वाट्सप पर सब को प्रेशित किया जाएगा, सभी को फिर से जुडने के लिए बहुत-बहुत धनिवाद, थैंक यू सो कच। बजब भर बहुद धन्यवाद पंकर आपका वी जब थो कि अच्छ्छ्छ नवाश्क नवाश्कार का थे मैं सब्कुना धन्यवाद देता हूं प्रडाम करता हूं अपने गुरुजनों को हो, कि सरलोगों ने आज का समय दिया, अपने बहुमल कीमत समय निकाला, प्रोफेसर दूबे सर, प्रोफेसर राना किश्पास सर का, विसी सर का हो, कि आप लोगों ने समय निकाला, हमें लाभावाइंद किया हो, आप लोगों का साधर परड़ा, हम साधर लागू करिए इसी के साथ हम आज का कारिक्राम समाप्त करते हैं सभी बढ़ों को मेरा साधर प्रणाम और सभी छोटों को नमस्कार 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 प्राम सब्सक्राइब कर दो अपने आपको पिक्टर लें कि सभी लोग अपने आपको लाग ओड़ कर लिए जितने लोग प्रोगाम को खतम हो चुगा है इस दरे में फिर होता है कि अब आप कि अब कि अब कि अब कि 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 आप कि कि झाल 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 झाल